प्यारे विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो में मैं चर्चा करना चाहूँगा आपके पाठ्यपुस्तक के पहले अध्याय संख्या पद्धति के बारे में। संख्या पद्धति में सबसे पहले वर्णन किया गया है संख्याएँ और उनके प्रकार के बारे में। सबसे पहले उन्होंने बताया है कि प्राकृत संख्याएँ क्या होती है। संख्या एक, दो, तीन, चार इत्यादि संख्याएँ प्राकृत संख्याएँ होती है। प्राकृत संख्याओं को अंग्रेजी भाषा में नेचुरल नंबर्स कहते हैं और इनको अक्षर एन से प्रकट किया जाता है। ठीक है, उसके बाद हम बात करेंगे पूर्ण संख्याओं की। पूर्ण संख्याएँ होती है जीरो, शून्य जिसे हम कहते हैं, संख्या एक, दो, तीन, चार, पांच इत्यादि। आप देखेंगे कि प्राकृत संख्याओं के संग्रह में अगर मैं एक संख्या और सम्मिलित कर दूं, वो संख्या है शून्य, तो जो मेरा संग्रह है वो क्या बन जाता है? वो संग्रह बन जाता है पूर्ण संख्या। तो इस तरह से आपने देखा कि जो शून्य है वो एक पूर्ण संख्या है, बट प्राकृत संख्या नहीं है। और पूर्ण संख्याओं के संग्रह में, मतलब जितनी भी पूर्ण संख्याएँ हैं उसमें सिर्फ शून्य को छोड़ के सभी प्राकृत संख्याएँ हैं। पूर्ण संख्याओं को अंग्रेजी में होल नंबर्स कहते हैं और इसे अक्षर डब्ल्यू से प्रकट करते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे पूर्णांकों की। देखिए, पूर्ण संख्याओं के संग्रह को देखिए, इसमें आपको मिलेगा शून्य, एक मिलेगा, दो मिलेगा, तीन मिलेगा, पांच मिलेगा। तो ये जितने भी संख्याएँ हैं पूर्ण संख्याओं में सभी की सभी धनात्मक है, इसमें कोई भी संख्या ऋणात्मक नहीं है। अगर आप एक ऐसा संग्रह ले जिसमें सभी पूर्ण संख्याएँ हो और उनके ऋणात्मक मान वाली संख्याएँ भी हो, तो जो वो संग्रह बनेगा वो पूर्णांकों का संग्रह बनेगा। मतलब पूर्णांकों पूर्णांकों के संग्रह में माइनस पांच भी होगा और पांच भी होगा, लेकिन पूर्ण संख्याओं के संग्रह में सिर्फ पांच होगा, माइनस पांच नहीं होगा। ठीक है, पूर्णांकों को अंग्रेजी में इंटीजर्स कहा जाता है और इनको अक्षर Z से प्रकट किया जाता है। इसके बाद हम बात करेंगे परिमेय संख्याओं की। परिमेय संख्याएँ वो संख्याएँ होती है जिनको P बटे Q के रूप में प्रकट किया जा सकता है और इसमें जो Q का मान है वो कभी शून्य नहीं हो सकता। अब ये P और Q क्या है? P और Q पूर्णांक है। तो मैं फिर से एक बार बोलता हूं, परिमेय संख्याएँ वो संख्याएँ होती है जिनको P बटे Q के रूप में प्रकट किया जा सकता है, जिसमें P और Q दोनों ही पूर्णांक है और Q का मान कभी भी जीरो या आप बोलेंगे शून्य नहीं हो सकता।
ठीक है, यहाँ पे दो बातें मैं चर्चा करना चाहूँगा परिमेय संख्याओं के बारे में। पहली बात कि जितने भी पूर्णांक है उनको परिमेय परिमेय संख्याओं के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, उन्हें प्रकट किया जा सकता है। कैसे देखिए, माइनस पांच एक पूर्णांक है, आप इसको लिख सकते हो माइनस पांच बटा एक। जीरो एक पूर्णांक है, आप इसको जीरो बटा एक लिख सकते हो। सात एक पूर्णांक है, आप इसे सात बटा एक लिख सकते हो। ठीक है, लेकिन दो बटे पांच एक परिमेय संख्या है, आप इसको पूर्णांक के रूप में नहीं लिख सकते। तो आप ये देखते हैं कि जितने भी पूर्णांक है वो सभी के सभी परिमेय संख्या के रूप में प्रकट किए जा सकते हैं, लेकिन जितने भी परिमेय संख्या है सभी के सभी पूर्णांकों के रूप में प्रकट नहीं किए जा सकते। दूसरी बात मैं करूंगा तुल्य परिमेय संख्याओं की। मैं एक परिमेय संख्या लेता हूं एक बटा दो, इसकी तुल्य परिमेय संख्या है दस बटा बीस। फिर इसकी तुल्य परिमेय संख्या एक और है तीस बटे साठ। तो आप देखेंगे अपरिमित तुल्य परिमेय संख्याएं प्रकट की जा सकती है, लेकिन जो सरलतम रूप है वो है एक बटा दो। तो किसी एक सरलतम सरलतम रूप की अपरिमित तुल्य परिमेय संख्याएं हो सकती है। जब हम संख्या रेखा पर निरूपित करते हैं किसी परिमेय संख्या को, तो हम उसका सरलतम रूप ही ध्यान में रखते हैं। सरलतम रूप में, सरलतम जो रूप होता है परिमेय संख्याओं का, उसमें जो भाज्य और भाजक, इन दोनों में कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होता है सिवाय एक संख्या के, एक संख्या एक के। जैसे दस बटे बीस, आप दस को लिख सकते हो दस गुणा में एक और बीस को लिख सकते हो दस गुणा में दो। तो आप देखोगे दस और बीस में जो संख्या दस है वो इन दोनों का उभयनिष्ठ गुणनखंड है। तो ये सरलतम रूप नहीं हो सकता। उभयनिष्ठ गुणनखंड को हटा दीजिए, आपको अंश में मिलेगा एक और हर में मिलेगा दो। तो फिर यह संख्या क्या बन गई, एक बटा दो। परिमेय संख्याओं को अंग्रेजी में रैशनल नंबर्स कहते हैं और इनको अक्षर क्यू से प्रकट किया जाता है। अब इसके बाद हम बात करेंगे अपरिमेय संख्याओं की। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, अपरिमेय मतलब जो परिमेय नहीं है। परिमेय संख्या क्या होती है? जिनको p बटे क्यू के रूप में प्रकट किया जा सकता है। तो फिर अपरिमेय संख्या क्या हुई? अपरिमेय संख्या वो हुई जिनको p बटे क्यू के रूप में प्रकट नहीं किया जा सकता, वो अपरिमेय संख्या हुई। अपरिमेय संख्याओं के उदाहरण हैं वर्गमूल दो, वर्गमूल तीन, वर्गमूल पाँच, एक दशमलव एक ज़ीरो, एक एक ज़ीरो, एक एक ज़ीरो और ये चलता रहेगा। आपने एक संख्या के बारे में सुना होगा पाई। पाई एक संख्या है जो किसी भी वृत्त की परिधि और व्यास का अनुपात है। पाई संख्या एक अपरिमेय संख्या है। अपरिमेय संख्या को अंग्रेज़ी में इरेशनल नंबर्स कहा जाता है। चलिए अब एक और संग्रह के बारे में बात करें। संख्याओं का एक संग्रह लीजिए जिसमें सारी परिमेय संख्याएँ और सारी अपरिमेय संख्याएँ मौजूद हो, तो फिर क्या होगा? उस संग्रह को हम बोलते हैं वास्तविक संख्या और अंग्रेज़ी में इसे बोलते हैं रियल नंबर्स और इनको अक्षर आर से प्रकट किया जाता है। अगर हम संख्या रेखा पे निरूपण की बात करें तो संख्या रेखा पे हर एक बिंदु किसी न किसी वास्तविक संख्या को प्रदर्शित करता है। तो ये हुई बात संख्याओं के बारे में।